नमस्कार, मैं हूं प्रखर प्रकाश मिश्रा और आप देख रहे हैं शख्सियत। हमारे संग एक खास मेहमान आज मौजूद हैं जिन्होंने अपनी जिंदगी की शुरुआत आरएसएस से की, उसके बाद वो विद्यार्थी परिषद में रहे और इसके बाद धीरे-धीरे उन्होंने अपने राजनीतिक सफ़र की शुरुआत की। मैं बात कर रहा हूं बस्ती से जीत कर आए, पहली बार लोकसभा में पहुंचे हैं हरीश द्विवेदी की, जो मेरे साथ मौजूद हैं। हरीश जी, आपका बहुत बहुत स्वागत।
नमस्कार।
बीजेपी नेता और सांसद हरीश चंद्र द्विवेदी का जन्म 22 अक्टूबर 1973 को हुआ। उन्होंने अपने राजनीतिक करियर की शुरुआत छात्र नेता के रूप में की। उन्नीस सौ इक्यानवे से उन्नीस सौ चौरानवे तक वो अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के जिला प्रमुख रहे। उन्नीस सौ निन्यानवे से 2003 तक प्रयाग में संभाग संगठन मंत्री रहे। 2004 से 2007 तक बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष केसरीनाथ त्रिपाठी के राजनीतिक सलाहकार रहे। इस दौरान वो 2005 से 2007 तक भारतीय जनता युवा मोर्चा के प्रदेश महामंत्री भी रहे। 2007 से 2010 तक भारतीय जनता युवा मोर्चा के प्रदेश उपाध्यक्ष रहे। 2010 से 2013 तक भारतीय जनता युवा मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष का दायित्व भी संभाला। 2012 की विधानसभा चुनाव में उन्हें बस्ती सदर विधानसभा क्षेत्र से टिकट मिला। 2013 से अब तक वो भाजपा प्रदेश कार्य समिति सदस्य के रूप में काम कर रहे हैं। इस साल जब सोलहवीं लोकसभा के लिए चुनाव हुए तो बीजेपी ने उन्हें बस्ती लोकसभा सीट से उन्हें चुनावी समर में उतारा, जहां से उन्होंने जीत दर्ज कर इस सीट को बीजेपी की झोली में डाल दिया।
हरीश जी, इतनी कम उम्र में सांसद बनना, कितना बड़ा भार अब आपके कंधों पर आ गया है?
कि निश्चित रूप से उम्र अब कम भी कह सकते हैं और 40 साल का मैं हूं और मुझे लगता है कि 40 साल में सांसद विदेशों में, तमाम देशों में 40 साल में लोग <laughs> बड़े-बड़े पदों पर पहुंच जाते हैं, लेकिन हिंदुस्तान में थोड़ा कठिन ज़रूर है इतने कम उम्र में लोकसभा का सदस्य बनना।
पर्याप्त
लेकिन भारतीय जनता पार्टी में काम करते करते और भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेताओं
मैंने इसलिए कहा क्योंकि उत्तर प्रदेश से बनना बहुत ही
जी नहीं, निश्चित रूप से उत्तर प्रदेश से भी और हिंदुस्तान में थोड़ा सा चालीस, पैंतालीस, पचास के बाद ही लोग मानते हैं कि अब सांसद बनने के योग्य हैं। तो निश्चित रूप से ये एक तरह से कह सकते हैं कि कम उम्र में मुझे अवसर मिला है और भारतीय जनता पार्टी ने मुझे अवसर दिया है। तो आने वाले समय में मैं भारतीय जनता पार्टी के लिए और बस्ती के लोगों ने मुझे जिता करके यहाँ पर भेजा है, तो बस्ती के लिए मैं क्या कर सकता हूँ, इस दृष्टि से मैं काम कर रहा हूँ।
बस्ती का एक अपना इतिहास रहा है, बहुत कम लोग जानते हैं। बस्ती के उस इतिहास को आप कैसे जिंदा करेंगे, क्योंकि प्रधानमंत्री कह रहे हैं कि हम टूरिज्म से देश को रोजगार देना चाहते हैं।
देखिए, बस्ती एक बहुत ऐतिहासिक महत्व का जिला है। चाहे स्वतंत्रता आंदोलन की बात हो, चाहे यहाँ विभिन्न प्रकार के सामाजिक आंदोलन हो, किसानों के आंदोलन आंदोलन हो, छात्रों के आंदोलन हो, हर दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण जिला है। स्वतंत्रता आंदोलन में हमारे यहाँ पर एक छावनी शहीद स्थल है, एक पीपल का पेड़ है, वहाँ पर लगभग 500 लोग आंदोलन करते हुए उनको अंग्रेजों ने फांसी के तख्त पर लटका दिया था। तो निश्चित रूप से स्वतंत्रता आंदोलन में बस्ती का बहुत बड़ा योगदान है। उसके पहले भी पुरातन काल में भगवान राम के जन्म के लिए राजा दशरथ ने पुत्रेष्ट यज्ञ करवाई थी और वह स्थान बस्ती में ही, पवित्र स्थान मखौड़ा धाम बस्ती में है। सिंगी नारी हमारे बस्ती में है। स्वामीनारायण संप्रदाय पूरे दुनिया में फैला हुआ है, गुजरात में मुख्य रूप से बहुत बड़े पैमाने पर है। तो स्वामीनारायण जी का जन्म भी हमारे बस्ती से सटा हुआ है, स्वामीनारायण छपिया गांव वहाँ पर हुआ है। तो इस दृष्टि से बस्ती बहुत महत्वपूर्ण है और निश्चित रूप से मुझे लगता है कि पर्यटन की दृष्टि से भी भारत सरकार, आदरणीय मोदी जी की सरकार जिस प्रकार की योजना बना रही है कि पर्यटन की दृष्टि से पूरे देश में ऐसे स्थान डेवलप किए जाएं जहां पर लोगों को रोजगार भी मिले और उस क्षेत्र का विकास भी हो। तो मुझे लगता है कि बस्ती में भी पर्यटक स्थल अगर बनाए जाएं तो छावनी है, मखौड़ा धाम है, स्वामीनारायण छपिया है, ऐसे तमाम पौराणिक स्थल भी हैं। वहाँ पर अगर पर्यटन की दृष्टि से डेवलप किया जाए तो नौजवानों को रोज़गार भी मिलेगा और उस क्षेत्र का विकास भी होगा। पर्यटक आते हैं, वो वहीं से सटा हुआ लुम्बिनी है, गोरखनाथ मंदिर है, कुशीनगर है, तमाम ऐसे स्थल हैं। अगर बस्ती को भी इस दृष्टि से डेवलप किया जाए तो निश्चित रूप से बस्ती का भी विकास होगा, वहाँ के नौजवानों को रोज़गार भी मिलेगा और पर्यटन की दृष्टि से एक महत्वपूर्ण स्थान डेवलप होगा।
अगर आप लखनऊ पहुंचते हैं तो लोग चाहते हैं हम अयोध्या जाएं, अयोध्या से आदमी बस्ती जाए, बस्ती से आदमी श्रावस्ती तक जाए, लुम्बिनी तक जाए और इधर गोरखपुर भी है। ये सर्किट कैसे बन सकता है? और आप जितने पूर्वांचल के सांसद हैं, ये कहा जा रहा है कि पूर्वांचल का अगर विकास हो जाए तो उत्तर प्रदेश विकसित हो जाए, ये कैसे करेंगे आप लोग?
देखिए, अभी हमारे सभी सांसदों ने गंभीरतापूर्वक बात भी किया और अभी माननीय प्रधानमंत्री जी हम लोगों की उत्तर प्रदेश के पूर्वांचल के सांसदों की अलग से मीटिंग भी किए थे। उन्होंने कहा भी कि क्षेत्र के विकास के लिए क्या-क्या हो सकता है, ये आप लोग सोचिए, हम भी सोच रहे हैं। तो मुझे लगता है कि सारे सांसद मिलकर के एक बौद्ध परिपथ बनाने की बात चल रही है, बन भी रहा है कई स्थानों पर। इस दृष्टि से भी पूरा एक सर्किट अगर बना करके डेवलप किया जाए, और मुझे लगता है कि आदरणीय मोदी जी इस विषय पर गंभीर हैं, क्योंकि अभी हम लोग माननीय गडकरी जी से मिले थे, पूर्वांचल के कई सांसद। एक राम जानकी मार्ग बस्ती जिले से हो करके वो बिहार तक जाता है, नेपाल के बॉर्डर तक जाता है। तो उस राम जानकी मार्ग को भी पर्यटक के उसमें शामिल करके एक अच्छी सड़क बनाई जाए, इस दृष्टि से हम लोगों ने प्रयास किया है। उसको अभी राष्ट्रीय राजमार्ग घोषित भी किया गया है, उस प्रक्रिया में है। तो मुझे लगता है कि सरकार भी गंभीर है इस दृष्टि से काम करने के लिए, क्योंकि सरकार को भी लगता है कि भाई जो क्षेत्र पिछड़ा है और जहाँ से अभी की अब की बार भारतीय जनता पार्टी को प्रचंड बहुमत कह सकते हैं, प्रचंड बहुमत के साथ लोगों ने जिताया है, तो निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी की सरकार गंभीरतापूर्वक इस दृष्टि से काम कर रही है।
आपकी बस्ती का नाम बस्ती कैसे पड़ जाता है और आपका प्रदेश कौशल कहलाता है, ये बात नई पीढ़ी तक कैसे जाएगी? बस्ती के उस इतिहास को आप कैसे जिंदा करेंगे जो कुश के टाइम से है, भगवान राम के टाइम से है, इक्ष्वाकु वंश के टाइम से है।
देखिए, इसके लिए मैं भी बहुत पुराने इतिहास को तो वहाँ के लोग अब धीरे धीरे भूल रहे हैं, तो उसके लिए मुझे लगता है एक संग्रहालय बनाना चाहिए और इस दृष्टि से भी मैं प्रयास करूँगा कि बस्ती के इतिहास को ठीक प्रकार से बस्ती के लोग जानें। और मुझे लगता है कि जो संप्रदाय पूरा देश जाने, पूरी दुनिया जाने, और खासकर बस्ती के लोग तो उसको जाने ही कि हमारा इतिहास क्या रहा है।
पूरा देश जाने,
क्योंकि अगर कोई व्यक्ति अपना इतिहास भूल जाता, कोई देश, कोई समाज अपना इतिहास भूल जाता, तो मुझे लगता है कि उस समाज के लिए, उस देश के लिए सबसे खराब दिन होता है। इस नाते अपने स्वर्णिम दिनों को ज़रूर याद करना चाहिए, अपने स्वर्णिम इतिहास को ज़रूर याद करना चाहिए। बस्ती में वशिष्ठ ऋषि थे, वहाँ पर उनका आश्रम था, उनके नाम से वशिष्ठी बस्ती का जो पहले नाम था वो वशिष्ठी था, वो धीरे धीरे करके बस्ती पड़ गया। तो मुझे लगता है कि बस्ती के का जो स्वर्णिम इतिहास है, उस इतिहास को जानने के लिए, लोगों को बताने के लिए एक संग्रहालय बनाना चाहिए। और मुझे लगता है कि इस दृष्टि से मैं प्रयास करूंगा कि एक अच्छा।
आप केंद्र से क्या-क्या बस्ती को देना चाहते हैं और क्या आप ले जाएंगे? आपकी निधि तो है ही है, लेकिन आप केंद्र की किन योजनाओं को ले जाना चाहते हैं?
देखिए, मैंने प्रयास किया है, अभी आम बजट में मुझे भाषण करने का अवसर मिला था और माननीय वित्त मंत्री जी वहाँ पर बैठे भी थे लोकसभा में। मैंने उनसे निवेदन किया कि आप बस्ती चूँकि रेलवे स्टेशन से जुड़ा हुआ है, हाईवे से एन एच ट्वेंटी एट के सटा हुआ हाईवे हमारे शहर से जाता है और बहुत पुराना ज़िला बस्ती है, महत्व के, ऐतिहासिक महत्व के स्थान बस्ती में है। इस नाते बस्ती को एक स्मार्ट सिटी बनाया जाए, इस प्रकार की मांग मैंने माननीय वित्त मंत्री जी से, माननीय प्रधानमंत्री जी से की है। और मुझे लगता है कि आने वाले समय में बस्ती को कैसे विकसित किया जाए, इस दृष्टि से सरकार हमारी विचार कर रही है। साथ ही साथ बस्ती में किसानों की बहुत बड़ी समस्या है। हमारे यहाँ गन्ना किसान, गन्ना पर आधारित किसान वहाँ पर अपना जीविकोपार्जन चलाते हैं। वहाँ पर एक शुगर मिल थी, बहुत ऐतिहासिक महत्व की शुगर मिल थी। उस बस्ती की शुगर मिल की चीनी पूरे हिंदुस्तान में जानी जाती थी। वह शुगर मिल बंद हो गई। हज़ारों वहाँ जो कर्मचारी थे वो बेचारे सड़क पर आ गए। किसानों का गन्ना बिक नहीं रहा और बिक रहा तो उत्तर प्रदेश सरकार की ऐसी व्यवस्था है कि उसका भुगतान नहीं हो रहा। तो गन्ना किसानों की समस्याओं के समाधान के लिए कुछ ऐसे इस प्रकार के शुगर मिल चलाई जाए या कोई नई शुगर मिल खोली जाए, इस प्रकार के भी मैं अपने स्तर पर प्रयास कर रहा हूँ। प्रदेश सरकार और केंद्र सरकार दोनों के स्तर पर मैं मिल करके लोगों से बात किया हूँ। साथ ही साथ हमारे ज़िले में शिक्षा के दृष्टि से इंटर कॉलेज, डिग्री कॉलेज, सामान्य कोर्स तो हैं, जैसे कोई टेक्निकल कॉलेज नहीं है, इंजीनियरिंग कॉलेज नहीं है, मेडिकल कॉलेज नहीं है, प्रोफेशनल कोर्स नहीं है, M B A, M C A, B B A, तमाम इस प्रकार के जो कोर्स होते हैं जो लड़के पढ़ करके और अच्छी नौकरी में कहीं प्राइवेट सेक्टर में जा सकते हैं, सरकारी नौकरी में जा सकते हैं। तो मुझे लगता है कि शिक्षा के दृष्टि से भी इस प्रकार का प्रयास करना चाहिए। अभी हम लोगों ने प्रयास किया था और भारत सरकार से मैंने लगातार तीन महीने से लोगों से मिल करके मैं बात कर रहा था, प्रदेश सरकार से बात कर रहा था। अभी मेडिकल कॉलेज वहाँ पर एक जिला अस्पताल है कैली के नाम से था, उसका अपग्रेड करके उसको मेडिकल कॉलेज बनाया जाए, इस दृष्टि से एक प्रयास हमने किया है।
जो आप कह रहे हैं ये बात बहुत बड़ी है, इतना बड़ा सपना आप दिखा रहे हैं, ये सपना क्या बस्ती का पूरा होगा कि मेडिकल कॉलेज हो जाए?
नहीं, मेडिकल कॉलेज घोषित हो गया, मेडिकल कॉलेज घोषित हो गया बस्ती में। अभी मेडिकल कॉलेज प्रदेश और केंद्र सरकार ने आपस में बातचीत करके वहाँ घोषित कर दिया, ज़मीन एक्वायर हो रही है। तो मुझे लगता है कि कोई भी सपना बड़ा हो या छोटा हो, अगर सपना हम ठीक से देखेंगे नहीं और जब सपना देखेंगे तभी उस सपना को पूरा करने का प्रयास करेंगे। और
एक बहुत बड़ी बार बार बात उठी है मस्तिष्क ज्वर की, बस्ती, गोरखपुर, बलिया की बेल्ट में, और ये बात आपके स्वास्थ्य मंत्री ने भी कही, डॉक्टर हर्षवर्धन ने इस पर चर्चा भी की। ये बात सीधे तौर पर योगी आदित्यनाथ ने उठाई। इसके लिए आप लोग कितनी तेजी से काम करवाएंगे?
देखिए, इसके लिए हम लोग वहाँ पर जो प्रयास हो सकता है उसको किया जा रहा है। हमारे जो स्वास्थ्य मंत्री हैं उनसे मिल करके हम लोगों ने इस पर कैसे इसका समाधान किया जाए, वहाँ पर कैसे अधिक से अधिक सुविधा दी जाए, इस दृष्टि से भी हमने बात की है। साथ ही साथ वहाँ के सारे सांसद पूर्वांचल के गोरखपुर में एम्स बनाया जाए, जिससे लखनऊ दिल्ली जो वहाँ के मरीज दौड़ते हैं, परेशान होते हैं, उससे छुटकारा मिल सके। साथ ही साथ दिमागी बुखार से जो हज़ारों बच्चे मरते हैं हर हर वर्ष, उससे उसका भी समाधान हो। तो इस दृष्टि से हम लोग प्रयास कर रहे हैं कि वहाँ पर एक एम्स की स्थापना की जाए। और साथ ही साथ हम लोगों ने स्वास्थ्य मंत्री से भी निवेदन किया है कि मस्तिष्क ज्वर के लिए आप जितना संभव मदद कर सकते हैं करिए।
आपने कहा था हम 100 दिन के अंदर बेहतर काम कर देंगे, लगभग लगभग अब 100 दिन होने जा रहे हैं। काला धन वापसी की बात आपने कही, भ्रष्टाचार खत्म करने की बात आपने कही, आपने कहा कि महंगाई खत्म होगी। जनता यही तो जानना चाहती है कि अब आप कह रहे हैं।
हम अभी भी कह रहे हैं सौ दिन अभी नहीं हुआ है, पचहत्तर दिन सरकार आए हुआ है, सौ दिन मुझे लगता है चुनाव रिजल्ट आए हुआ होगा। पचहत्तर दिनों में महंगाई हमने नियंत्रित किया है, पचहत्तर दिनों में भ्रष्टाचार पर अंकुश लगा है। आज आप पहले ऑफिसों में जिस प्रकार के काम होते थे, जितनी मध्यम गति से काम होता था, आज आप देखिए हम लोग पत्र स्वयं भेजते हैं लोगों को, जितनी तेजी से चल रहा है, किसी प्रकार की कोई अपेक्षा हम लोगों से या हमारे हम किसी को पत्र लिख करके भेज रहे हैं उससे नहीं हो रहा है। अधिकारी सक्रियता से काम कर रहे हैं, लेकिन व्यवस्थाएं इतनी बिगड़ चुकी थी पिछले दस बारह पंद्रह वर्षों में कांग्रेस के शासन में, उस उसके कारण उस व्यवस्था को ठीक करने में थोड़ा समय लगेगा। और मुझे लगता है कि मोदी जी की सरकार बड़ी तेजी से इस दिशा में काम कर रही है।
बस्ती को कितनी जल्दी आप 2014 या 15 में ऐसी चीजें दे देंगे जो लगे कि हाँ काम हुआ है? आप 5 साल इंतजार कराने की बात कहेंगे, उसको जनता देख रही है।
मुझे लगता है कि ये आपने अभी बहुत अच्छी बात कही कि भ्रष्टाचार एक बहुत बड़ी समस्या है किसी भी काम में, और मुझे लगता है कि प्रदेश सरकार की योजना हो, चाहे केंद्र की सरकार की योजना हो, चाहे सांसद निधि हो, अगर सांसद ईमानदारी से काम करे अपने क्षेत्र में तो तमाम योजनाओं में पैसा जाता है कि उससे ठीक प्रकार का काम हो सकता है और वह काम दिखाई पड़ेगा। मेरी पहली प्राथमिकता, मैंने कहा, बस्ती के लोगों से कहा और मैं अपने जहां जिससे भी मिलता हूं मैं इस बात को कहता हूं कि मेरी पहली प्राथमिकता है कि ईमानदारी से मैं अपने निधि का उपयोग करूंगा। साथ ही साथ भारत सरकार की जो योजनाएं हैं उसमें मेरे स्तर पर जितनी ईमानदारी हो सकती हो तो मैं करूंगा ही करूंगा। अधिकारियों का स्तर पर भी किसी प्रकार का कोई भ्रष्टाचार ना हो, इस दिशा में भी मैं काम करूंगा और उसमें मैं काम कर रहा हूं। रही बस्ती में ले जाने की बात, तो मुझे लगता है कि हम लोगों के प्रयास से अभी मेडिकल कॉलेज की घोषणा वहां पर हो गई है। अभी राम जानकी मार्ग को राष्ट्रीय राजमार्ग घोषित करने का प्रस्ताव आदरणीय गडकरी जी ने भेजा है। अगर वो भी जा, हो जाएगा तो बहुत बड़ा काम होगा। धीरे धीरे मुझे लगता है कि जिस दिशा में हम प्रयास कर रहे हैं कि बस्ती को, जिस प्रकार बस्ती के बारे में
रेल बजट पे बड़ी चर्चा हो गई। रेल बजट पे चर्चा के दौरान आपने भी अपनी बात कही, कितनी ट्रेनें ऐसी होंगी जो और बस्ती के लिए सुविधा देंगी?
देखिए, अभी दो ट्रेनें साप्ताहिक बस्ती को मिली हैं, एक बॉम्बे से और एक दिल्ली से, आनंद विहार से। कुछ ट्रेनों को का स्टॉपेज नहीं है, उसको रोकने की बात मैंने की है और एक सर्वे कराने की बात मैंने की है बस्ती से कटरा होते हुए इलाहाबाद के लिए। तो मुझे लगता है कि इस पर हमारे मंत्री जी ने आश्वासन दिया है कि ये आम बजट जब आएगा जनवरी फरवरी में तो उसमें हम प्रयास करेंगे।
बस्ती कह रही है कि मुझे सैनिटेशन मिल जाए, पानी पीने का मिल जाए और बिजली मिल जाए। ये तीन मूलभूत ऐसी बातें थीं जिस पे पूरी की पूरी चुनाव की लड़ाई लड़ी गई। इसमें से क्या मिला?
देखिए, भारत सरकार की एक योजना आदरणीय मोदी जी के, हमारी सरकार ने प्रयास किया है, हर गांव को विद्युतीकरण से जोड़ा जाए। जिस गांव में 100 मेंबर, 100 घर नहीं, 100 मेंबर जिस गांव में है, वह विद्युतीकरण साल डेढ़ साल के अंदर भारत भारतीय जनता पार्टी की सरकार करवा देगी। और मुझे लगता है कि अगर ये हो जाएगा, उसका टेंडर भी होने वाला है, एक महीना दो महीने के अंदर होने वाला है, तो साल डेढ़ साल के अंदर बस्ती जिला ही नहीं पूरे हिंदुस्तान का कोई गांव ऐसा नहीं बचेगा जहां विद्युतीकरण नहीं हो जाएगा। और, और केवल विद्युतीकरण देना भाजपा का लक्ष्य नहीं है, बल्कि विद्युत भी देना, विद्युतीकरण खंभा खड़ा हो जाए, लाइन खिंच जाए और विद्युत ना आए तो उससे कोई लाभ नहीं है। विद्युत भी देने का लक्ष्य हमारी सरकार ने रखा है कि आने वाले साल डेढ़ साल दो साल के अंदर हम 24 घंटा लाइट पूरे हिंदुस्तान को दें।
हरीश द्विवेदी का सीधे तौर पर कहना है कि हमारी चुनौती तो बड़ी है, लेकिन हम ये नहीं मानते कि कोई भी लक्ष्य ऐसा है जिसे हम पा ना सकें। हमारे पास पर्याप्त समय है, पाँच साल के अंदर वो सब कुछ करके दिया जाएगा, बस्ती को भी और उत्तर प्रदेश को भी, देश को भी, जिसकी उसको दरकार है। लेकिन ज़रूरत इस बात की है कि जनता अपना यकीन हम पे बना के रखे और हमारे साथ पूरी भागीदारी करे। हम वो सब कुछ देंगे जिसने, जिसकी हमने जिम्मेदारी ली है, लेकिन जहां पे हम नहीं दे रहे हैं तो आप मांगिए और हम बार-बार सवाल उठाएंगे कि आपने जो वादा किया था कि अच्छे दिन आएंगे तो वो अच्छे दिन ला के दिखाइए। आज शख्सियत में इतना ही। प्रखर प्रकाश मिश्रा को दीजिए इजाज़त। देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए आप बने रहें SADHNA News के साथ। नमस्कार।